हेलो अबरीवान वल्कम टू माई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं चकोर शेप में आपको बहुत ही प्यारा साइड डिजाइन बनाना सिखाऊंगी यह देखिए इसमें फ्रेंड्स मैंने तीन कर का यूज किया है आप इसमें चार कलर भी लगा सकते हो वह आपकी अपनी च् जो भी आपने चारो तरफ यह पट्टी लेनी है जिस चीज से हम फंदे डालेंगे यह हमारी उसी कलर से आएगी इस साइड की पट्टी ऐसा नहीं है आप इसको अलग भी रख सकते हो लेकिन मैंने ऐसे ही इसको बनाया है अगर आपको यह चारो तरफ अलग कलर रखना बिल पे इससे प्ति बनाई थी उसी को मैंने चारो तरफ लिया है आप इसको अलग लेना चाहो तो आप इसको अलग भी ले सकते हो तो रिखल को सबसे पहले इसमें फंदे डालेंगे इसके लिए देखिए फ्रेंड्स मैंने नाइन नमबर की निडल्स का मैंने यूज किया है और ये मेरे पास वूल है पतली है तो इसको मैं डबल कर रखा इसको मैंने आप देखिए दो तेन चार पाँच छे शे शाट आट नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिस, और ये 20, 20 फंदे फ्रेंड्स मैंने इसमें डाल लिये हैं ये देखिए बीस फंदे डालने के बाद आपने क्या करना है फर्स्ट रो से यहीं से हम अपना इसमें डेजाइन स्टार्ट कर देंगे तो देखिए यहीं से फ्रेंड्स मैंने आपे दो का एक कर दिया देखिए दो में डाल ली और दो का एक यहीं से में इसमें कर दूगे फर्स्ट रो से ही बिलकुल और आगे के फंदे हम ऐसे कि देखे जितने भी आपने फंदे डाले हो फ्रेंड्स इसमें कोई यह नहीं है कि आप इसमें जोड़े के इसाव से फंदे डालिए जितने आप इसमें फंदे डालिए लेकिन बनाने का तरिक्षा बिल्कुत सेम रहेगा व्यूडियो को एंड तक देखिएगा कलर भी आप इसमें अपनी 24 से जितने मर्जी उतने मर्जी आप इसमें कलर लगा सकते हो यह देखिए लास्ट में फ्रेंड्स हमने कोई फंदा नहीं छोड़ना है सारे ही हम ऐसे बना लेंगे पलट लेंगे इस साइड से अभी हम ऐसे ही उन्टा उन्टा बनाते हुए इस रो को पूरा करेंगे देखिए फ्रेंड्स दो रो मैंने इसमें उतार ली है इसको भी हम ऐसे बना लेंगे यह देखिए फिर से पलट लेंगे फिर से हम इसमें ऐसे फंदा गटाएंगे एक फंदा हमने इसमें और गटा दिया कि यह देखिए इस साइड से भी इस रो को बना लेंगे बैक साइड में इसमें हम कोई भी फंदानी छोड़ेंगे नीचे की तरफ इसी तरीके से हम इसको ऐसे बनाएंगे यह बस खाली हमने सिंपल आगे एक फंदा भी गटाया है अब देखिए बिलकुल सिंपल डिजाइन है और बहुत सुंदर लगता है यह बनने के बाद बहुत ही इजी है जो भी मेरी बेहने बिगिनर्स हैं वो भी इस डिजाइन को अच्छे से बना लेंगे अब यह देखि फिर से मैं इसमें एक फंदा ऐसे ही गटा दूँगी और यह रो पूरी ऐसे उतारूंगी साइड से ऐसे उतारूंगी यह देखिए दो लाइन हमारी हो गई है और इसके बाद फिर मैं एक फंदा यहां पे और गटा दूँगी और ऐसे ही मैं बनाऊंगी तो हमारी यहां प यह लाइन यहां पर हो गई है टोटल दोनों साइड से गिने तो आठ रो हो गई है और यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ 16 फंदे हमारे यह रह गए 4 फंदे हमने गटा लिए अब हमें क्या करना है अब हम इसमें अपना एक कलर ओर लगाएंगे तो देखिए हर बार आपने ऐसे फंदा गटाना है यह दो काई कर दिया एक दो तीन चार मैंने फ्रेंट्स यहां पर पट्टी के चार फंदे रखे हैं अगर आपको ज्यादा रखने हैं आप बड़ा बन आ रहे हो तो आप यहां पर 6 फंदे भी रख सकते हो आठ फंदे भी रख सकते हो वह आपके अपने च्वाइस है यह देखिए यहां से मैं इसमें एक कलर और लगा दूँगे इसको भी आसे पक्का करते हूँगे अब देखिए तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा फंदे यह हैं और चार हमारे यह हैं पंदरा फंदे हैं एक फंदा हमने गटा लिया था सोला थे इस साइड से भी हम ऐसे ही बना देंगे बहुत ही प्यारा डिजाइन है और बहुत ही आसान है इसे बनाना प्लीज आप वीडियो को एंड तक देखना बीच में जहां जहां इसमें छोटे-छोटे चेंज आएंगे वह मैं आपको बताऊंगी साथ-साथ है देखिए यह हमारी राइट साइड है राइट साइड से जो फंदा जिस कलर का होगा उसी कलर से बनाएंगे करोस कर लेंगे और रेड आगे लेके आएंगे और बाके की रेड से बना देंगे यह देखिए अब फिर से देखिए फ्रेंड्स यहां से हम अपना फंदा गटाएंगे दो का एक कर लिया पट्टी के हमारे तीन बच गए लेकिन पट्टी के हमने चार करने है तो एक हम अंदर से ले लेंगे यह हमारे होगे चार फंदे इसी दरीके से आपने अंदर से एक एक फंदा प इस साइड से भी हम ऐसे बनाएंगे जो जीस कलर का होगा उसी कलर से बनाएंगे बहुत एजी डिजाइन है बहुत प्यारा डिजाइन है बहुत ही जल्दी जल्हाइक सारी मेरे वैन बना लेंगी है डिक बात में दिखाऊंगे फ्रैंड्स मैंने में चुंणी से भी बना रखा है इसका ही सेमपल वह में आपको देखांगी चुंणी से भी आप से बना सकते हूं शाडे इसे ब बना सकते हो एक फंदा गटा लिया तीन रह गई एकागी से ले लेंगे फंदा आपने हर बार गटाना है बिलकुल एंड तक और जो ये फर्स्ट वाली बनाओगे फ्रेंड्स जैसे जैसे आपने कलर इसमें सेट किये हैं वैसे ही आपने बाकी की भी जो हमकली बनाएंगे उनमें भी सेम ऐसे ही करना है तब ही इसकी लुक आएगी इस चेज का भी आप दिहान रखिएगा जितनी भी रो जिस कलर से आप बनाओगे तो सेकिंड पार्ट में थार्ड में और फोर्थ पार्ट में भी आपने बिलकुल सेम वैसे ही बनाना है जितने फंदों पे आप दूसरा कलर लगाओगे तीसरा लगाओगे बिल्कुल वैसे ही आपने इसको बनाना है यह देखिए अब देखिए फिर से मैं यहाँ पे एक फंदा और गटा दूँगी और एक फंदा आगे से इसमें कन्वट करता होगी अब यलो के हमारे पास एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फंदे बच गए बिल्कुल सेम आपने इसी तरीके से बनाना है जितना आपको बढ़ा बनाना है, जो भी साइज आपने रखना है, उसी साइज का आप इसे बना सकते हों, बहुत इसली प्ट्टे के हमारे तीन बच गए एक आगे से ले लेंगे प्ट्टे के हमने चारी रखने है अपने एक दो तीन चार लाइन हमारी हो गई है और यह पांचवी इस बार हो गई, मैंने उसमें भी जो नीचे बना रखा आपको दिखाई दे रहा है, उसमें भी मैंने यह एलो की पांच लाइन ही लगाई है, तो इस चीज का आप देहान रखिए यह देखिए, पांच लाइन हमारी कम्प्लीट हो गई, यह देखिए फ्रेंड्स इसमें भी मैंने यहाँ पी पांच लाइन ही बनाई है, अब देखिए यहां से, फिर से हम अपना एक फंदा इसमें घटा लेंगे, अब पत्ती के फिर से हमारे पास तीन फंदे हो गए, एक आगे से लें लेंगे, यह देखिए, यह देखिए एक मैंने इसमें तीसरा कलर और एड़ कर लिया है अब देखे दो तेन चार पांच छे फंदे हमारे बच गए मैंने यलो की फ्रेंड्स दस रो बनाई हैं दोनों साइड से गिनेंगे तो आप इसमें आठ रो भी बना सकते हैं जैसे जैसे आपने कलर इसमें सेट करने हैं वैसे आप अपने चोईस से आप इसमें कलर सेट कर सकते हो जितने बड़ी चोड़ी पट्टी कम चोड़ी जो भी बनाना चाते हो आप बना सकते हो यह देखिए देखिए हमने यहां से पिल्कुल फर्स रो से फंदे गटाने शुरू करे कि उपर तक हम चले गई हैं हर बार हमने एक फंदा गटाया है इस चीज को आप त्यान रखिएगा चार फिर से हमने अपने पट्टी के कर लिए एक कम हो गया था आगे गटाया था एक, दो, तीन, चार, आज ग्रीन कलर के फंदे हमारे बिल्कुल ही खतम हो जाएंगे एक के करके पीछे से रेड थ्रेड लेके आएंगे आगे करोस करके यह देखिए एक फंदा में यहाँ पे फिर से गटा दूंगे अब पट्टी के फिर से हमारे पास तीन बचगे एक आगे से ले लेंगे एक, दो, तीन, चार, आठ फंदे बचगे फ्रेंट्स हमारे पास टोटल चार ग्रीन के और चार रेड के बिल्कुल आपने इसी तरीके से इसको बनाना है एक ही साइड से फंदे गटाने है लास्ट तक फ्रेंड्स पूरा होगा तब तक आपने इसी साइड से फंदे गटाने है वो मैं आपको आगे बताऊंगी अभी देखे फिर से एक फंदा गटा दिया एक आगे से ले लेंगे अब आगे हमारे पास बच गे तीन नफंदे इसको पीछे करेंगे पीछे से आगे लेके आएंगे कि देखिये फिर से पलट लेंगे एक फंदा फिर से में घटा दूंगे एक आगे से और ले लेंगे अब ग्रीन के हमारे पच के दो फंदे पलट लेंगे यह दो बनाएंगे ग्रीन से पिछे करेंगे पीछे से त्रेड पिछे से रेड आगे लेके आएंगे और वाकिके चार फंदे में रेड से बना दूंगे अब फिर से हम इसको पलट लेंगे पूरी फ्रेंड्स मैंने आपको एक कली बना के दिखाई है तो आपको कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगे बनाने में यह देखिए एक फंदा हमारा बच गया है तो एक फंदा हम बनाएंगे ग्रीन से ग्रीन को करेंगे पिछे पिछे से रेड आगे लेके आएंगे तो अगर आप मेरे चैनल पर नई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए ताकि नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले यह देखिए फिर से हमने एक फंदा इसमे हैं गटाया अब ग्रीन कलर हमारा बिल्कुली खतम हो जाएगा हमारा खाली रेड बच जाएगा कि यह देखिए कि जैसे आपको यह खतम हो गया तो इसको काटके आप यहाँ पे इसकी नोट लगा दीजिए कि अब देखिए कि इनको भी हम गटाएंगे फिर से हमने दो का एक किया बहुत ही प्यारा डीजाइन रेंडस बहुत ही आसान डीजाइन है ऐसे ही आप इसको बना के complete कर लोगे बहुत ही जल्दी-जल्दी छी देखिए ही पिर से हम फंदे गटाएंगे इस तरीके से गटाएंगे जैसे गटाते आ रहे हैं अब जैसे दू का एक करेंगे, इस साइड से नहीं करेंगे, इस साइड से करेंगे, इस चीज का आपने बिल्कुल खास ध्यान रखना है, एक ही साइड से हम इसमें फंदे गटाएंगे, अब ये देखिए, एक फंदा हमारा बच गया, अब हम क्या करेंगे, इस साइड से हम गटाकते आए हैं, इस साइड को हम नहीं छेड़ेंगे, यह वाली साइड है, यहां से हम फंदे उठाएंगे, तो कैसे उठाएंगे, देखिए, एक हमारी निडल में है, यहां से सीधी साइड से ऐसे निडल अंदर करनी है, यह सीधी साइड है, हमारी यह उल्टी साइड है, तो सिधी साइड से अंदर की साइड करेंगे उल्टी साइड यह देखिए एक था पेले एक और बना लिया दो जहां से देखिए तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा अठारा एक एक किनारे का ले लेंगे एक फंदा हमारा बच गया फ्रेंड्स एक फंदा देखिए जहां पे भी आपको गैप लगे वहीं से हम एक फंदा अपना कम्प्लीट कर लेंगे इस रो में आपका एक फंदा दो फंदा अगर कम रह जाएं तो हम बनाते हुए इस साइड आएंगे तब हम अपना फंदा कम्प्लीट कर लेंगे आपके सामने करके दिखाऊंगे मैं देखिए एक ऐसे बनाना है आपने दो तीन यहां से भी कर सकते हैं ऐसे उठा के और आप ऐसे बना लेजिए यह देखिए तीन होगे इसको हम ऐसे बना लेंगे चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननिस और बीस इस तरीके से फ्रेंड्स हमने इसमें फंदे उठाने हैं और इस तरीके से हम इसको बनाके साइड तक आ जाएंगे यह आपकी कली की शेप आएगी जितने भी फंदे फ्रेंड्स आपने नीचे डाले थे उतने फंदे आपने यहां पर उठाने हैं फिर से जैसे आपने फंदे डाल ले थे हमने स्टार्टिंग में ऐसे ही हमने डिजाइन को फिर से यहां से स्टार्ट करना है और फंदे इस साइड से हमने गटाए थे तो यहीं से गटाएंगे तभी हमारा यह ऐसा कोना बनेगा तो यहीं से फंदे इस साइड से आप फंदे प। गठाना फ्रेंड्स आठ रो मैंने उतार रखी हैं रेड की फिर हम 4 पटि के रख लेंगे और फिर हम अपना यल्उ कलर इसमें लगा लेंगे 8-10 मेने यल्व की उतार रखी है उसके ऊपर फिर मैंने अपना ग्रिन कलर लगाया है आपया पर überनती उतार सकते हो कम भी उतार सकते हो ज्यादा भी उतार सकते हो वह आपके अपनी 24 है यह पिछे की साइड आपने कुछ नहीं करना सारे फंदे आपने ऐसे सिंपल बना लेने हैं पलट लेंगे इस साइड से ऐसे बनाएंगे और यहां से देखिए फिर से हम यहां पर एक फंदा गटा इसी तरीके से जितनी भी रोच रेंसकि आपने इसमें यहां पर नीचे बनाई हैं, मैंने जैसे यहां पर आघ्रोफ से गणें हैं न, इसे न शेए depri बनाने हैं, इसी साइड से यहां से फंदे उठाज कर यहां से फंदे उठाज कर तर आगे तर और इसे पाट के आप न इस यहीं तक आपने फंदे उठाने है एक फंदा जब आपको उपर बच जाएगा जैसे अभी हमारा यहां पर बचा था तो आपका यहां पर इस साइड की तरोक उपर की साइड जाएगा एक फंदा बच जाएगा और फिर आपने यहां तक फंदे उठाने है इस साइड तो हमार यहां से स्टार्टिंग की थी इतना मैं इसको ऐसे सील दोंगे जितना मर्जी आप साइज में इसको बड़ा छोटा बना सकते हो और यह देखिए यह मैंने चुन्नी से बनाया था तो चुन्नी से आप इसमें ऐसे बना सकते हो चुन्नी से भी साड़ी हो चुन्नी हो कोई भी क